हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं 4 अगस्त 2022 यानी वीकली एक्सपायरी डे के दिन आपको Live Market में कैसे ट्रेड लेना है, क्योंकि हमें यहाँ पे कोई आइडिया नहीं रहता है कि कौन सा स्ट्रेटजी फॉर्म होगा। तो जो भी स्ट्रेटजी फॉर्म होगा उसको यूज करते हुए यहाँ पे हम लाइव ट्रेड सेटअप तैयार करने वाले हैं और लाइव ट्रेड लेके मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप 4 अगस्त 2022 के निफ्टी के 5 मिनट के टाइम फ्रेम को देखो, देख सकते हैं 5 मिनट वाला चार्ट है और जनरली हम लोग 5 मिनट में ही इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट हमारा गैप अप ओपन हुआ है और हमारे पास क्या है, गैप अप मार्केट के लिए एक ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बन के तैयार है, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था। छोटा सा हिंट देता हूँ, आपको देखना है कि फर्स्ट 4-5 कैंडल पहले कैंडल के हाई को अगर ब्रेक नहीं करता है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके लो को मार्क करेंगे और जैसे ही प्राइस इसके लो को ब्रेक करके नीचे आएगा हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। यानी यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे वो लगभग होगा आपका 17,460 करीब और यहाँ पे प्राइस ऑलरेडी नीचे आ गया तो मेरा सेल साइड की तरफ पोजीशंस ऑलरेडी एक्टिव हो जाएगा। अब यहाँ पे इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है वो मैं बता देता हूँ, लगभग है आपका 17,490 के करीब और अभी आपका 17,486 के करीब ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे चांसेस कम है कि इसको हिट करेगा, लेकिन अगर इसको हिट किया तो मेरा यहाँ पे क्या होगा, एसएल हिट हो जाएगा। एसएल काफ़ी छोटा सा होगा। हम यहाँ पे सेल करें 17,460 करीब, जो स्टॉप लॉस लगेगा मेरा वही लगेगा 17,490 करीब। यानी यहाँ पे जो मेरा स्टॉप लॉस है सिर्फ 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस है। और अगर हम यहाँ पे टारगेट प्राइस की बात करें तो फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा आपका ये इस लेवल करीब, प्रीवियस क्लोजिंग के करीब 17,400 करीब। यानी फर्स्ट टारगेट प्राइस मेरा यहाँ पे बन रहा है 60 पॉइंट का और एसएल मेरा बन रहा है 30 पॉइंट का। यानी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पे 1:2 है, यानी जितना मेरा स्टॉप लॉस है उससे डबल मेरा यहाँ पे टारगेट प्राइस है। मतलब यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो काफ़ी हद तक मेरे फेवर में है, तो यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, आसानी से ट्रेड ले सकते हैं। और अभी भी प्राइस आपका उसके करीब ही ट्रेड कर रहा है, अब उससे थोड़ा सा नीचे आ गया, यानी 17,490 के लेवल को यहाँ पे टच नहीं किया। लगभग 3-4 पॉइंट से मेरा यहाँ पे जो टारगेट था, जो मेरा स्टॉप लॉस था वो यहाँ पे बच गया। तो यहाँ पे मेरा पूरा ट्रेड सेटअप तैयार है। वापस से मैं एक बार क्लियर कट आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जो हमने सेल किया था 17,460 करीब, मेरा क्या था, सेल साइड की तरफ हमने यहाँ पे एंट्री लिया था। किस बेसिस पे, जो हमारा यहाँ पे गैप अप ट्रेडिंग स्ट्रेटजी था उसके बेसिस पे। उसके बाद हमारा जो एसएल था 17,490 करीब हमारा एसएल था और टारगेट प्राइस जो है वो पहला होगा आपका 17,400। अगर 17,400 का लेवल ब्रेक किया तो यहाँ पे आप चाहो तो प्रॉफिट बुक करके वापस से सेल साइड की तरफ जा सकते हो 17,300 के टारगेट प्राइस के लिए, नहीं तो आप इसी पोजीशंस को ट्रेलिंग स्टॉप के साथ 17,300 तक के लेवल के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। तो अल्टीमेट टारगेट में 17,300 है, लेकिन 17,400 पे हम देखेंगे कि अगर इसको ब्रेक किया तब 17,300 टारगेट प्राइस होगा, अदरवाइज 17,400 पे हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने ये सारा कॉल क्यों लिया ये समझने की जरूरत है। मार्केट आपका गैप अप ओपन हुआ है, अब प्राइस आपका ओपन हुआ है इस पार्टिकुलर लेवल पे। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे सेलर्स ने एंट्री मारा, प्राइस ऑल the way यहाँ पे नीचे आके अपना लो बनाया। फिर यहाँ पे बायर्स ने एंट्री किया और प्राइस आपका ऑल the way इस लेवल पे गया। अब जैसे इस लेवल पे गया यहाँ पे सेलर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गए और प्राइस को क्लोजिंग यहाँ पे दिलवाया। मतलब ये ओपन हुआ है इस लेवल पे और क्लोजिंग थोड़ा सा ऊपर दिया, इसलिए कैंडल कलर यहाँ पे ग्रीन है। लेकिन यहाँ पे क्या हमें देखने को मिल रहा है, एक चीज़ देखने को क्लियर कट मिल रहा है कि यहाँ पे हमें रिजेक्शन देखने को मिल रहा है प्राइस में, किसके द्वारा, बायर्स के द्वारा। यानी अगर बायर्स के द्वारा रिजेक्शन हमें देखने को मिल रहा है, that means to क्या है कि यहाँ पे जो बायर्स हैं वो कमजोर हो चुके हैं और यहाँ पे आपको क्या करना है, सेलर्स के साथ में जाना है, क्योंकि सेलर्स यहाँ पे स्ट्रांग हो रहे हैं। तो ये सारा एक्सप्लेनेशन हम ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको समझाने के लिए डिटेल से कि यहाँ पे प्राइस एक्शन क्या हो रहा और बायर्स और सेलर्स के बीच में कैसे फाइट चल रहा वो मैंने बता दिया। और ये कैंडल देख के क्लियर कट हमें आइडिया मिल गया कि यहाँ पे अगर प्राइस इसके ऊपर नहीं जाता तो फिर हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ जाके आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं, जो कि पोजीशंस मेरा ऑलरेडी सारा कुछ एग्जीक्यूट हो गया। तो अब यहाँ पे मैं आपसे थोड़ी देर बाद मिलता हूँ, जब आइदर मेरा ये जो एसएल है 17,490 का वो हिट हो जाए या फिर मेरा टारगेट हिट हो जाए 17,400 का। तो आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब कुछ एक्टिविटी हमें देखने को मिलेगा। अभी टाइम देखिए लगभग आपका 10:25 है और मार्केट काफ़ी नीचे आ गया, 17,430 के करीब आ गया। मेरा टारगेट प्राइस था 17,400। तो इस सिचुएशन में ऑप्शन चेन हमें क्या बता रहा है कि क्या यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ऑप्शन चेन से हमें क्या हिंट मिल रहा है, चलिए एक बार हम इसके ऑप्शन चेन को भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे अब हम ऑप्शन चेन पे आ गए। अभी टाइम हो रहा है 10:28 AM। तो अगर हम यहाँ पे सबसे पहले 17,500 के लेवल पे देखना चाहेंगे कि यहाँ पे क्या कुछ बिल्डअप हो रहा है। अगर हम यहाँ पे कॉल राइटर्स की बात करें तो लगभग आपका 1.92 करोड़ यानी लगभग आपका 2 करोड़ करीब कॉल राइटर्स मौजूद है 17,500 के लेवल पे। और इधर आपका चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी लगभग 1.10 करोड़ के करीब है, मतलब चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी काफ़ी ज़बरदस्त है। अगर पुट साइड की तरफ देखें यहाँ पे, तो पुट साइड की तरफ आपका 17,500 के लेवल पे अगर हम देखें तो यहाँ पे आपका ओनली 43 लाख के करीब क्या है, पुट राइटर्स मौजूद है और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी 36 लाख करीब है। मतलब यहाँ से क्लियर कट है कि निफ्टी 17,500 के ऊपर आज एनी how जाने वाला नहीं है, इसके करीब आएगा तो हम दोबारा से सेल साइड की तरफ भी जाएंगे। एक चीज़ क्लियर हो गया। अब 17,400 के लेवल पे देखते हैं यहाँ पे क्या कुछ है। अगर हम यहाँ पे देखें तो लगभग आपका 68 लाख के करीब कॉल राइटर्स मौजूद है और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट की बात करें तो लगभग आपका 10 लाख के करीब कॉल राइटर्स एडिशन आज ही हुआ है। इधर अगर हम देखें तो इधर आपका लगभग 1.07 करोड़ के करीब क्या है पुट राइटर्स मौजूद है और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट लगभग आपका 80 लाख के करीब हुआ है पुट साइड की तरफ। मतलब 17,400 के लेवल पे पुट राइटर्स यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, मतलब ये सपोर्ट लेवल पे प्राइस रुकता हुआ दिख सकता है। और अभी देखिए प्राइस आपका 420 के करीब आ गया, 17,420। लेकिन अगर बाई चांस इस लेवल को प्राइस ब्रेक करके नीचे गया तो इसके बाद डेफिनेटली आपका 100 पॉइंट और नीचे जाएगा और 17,300 के लेवल पे जाएगा। इसलिए मैंने बोला है कि 17,400 पे आपको पहले प्रॉफिट बुक करना और ये लेवल अगर बाई चांस ब्रेक हो गया तो आप यहाँ से 100 पॉइंट के और निगेटिव मूव के लिए जा सकते हैं। चाहो तो आप इसी पोजीशंस को कैरी कर सकते हो या नहीं तो बेहतर ये रहेगा ये पोजीशंस एग्जिट कीजिए, फ्रेश पोजीशंस आप इनिशिएट करके इस लेवल तक आसानी से जा सकते हैं। तो ऑप्शन चेन हमें क्या बता रहा वो हमें क्लियर कट आइडिया मिल गया। तो चलिए अब हम वापस से चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं कि वहाँ पे क्या कुछ हो रहा है। अब हम वापस से चार्ट पे आ गए, टाइम हो रहा है अभी आपका 11:17 AM के करीब। अब देखिए मेरा जो टारगेट प्राइस था 17,400 उसको इसने आसानी से हिट कर दिया है। और मैंने क्या बोला था, यहाँ पे हम सबसे पहले प्रॉफिट बुक करेंगे, यानी मुझे यहाँ पे कितना प्रॉफिट मिल गया, 60 पॉइंट का प्रॉफिट हमें फ्यूचर्स में मिल गया। ऑप्शंस में अगर आप ट्रेड लेते हैं तो लगभग आपका 35 पॉइंट के करीब आपको प्रॉफिट ऑप्शंस में भी मिल जाता। उसके बाद मैंने आपको एक और चीज़ बोला था कि अगर ये 17,400 के लेवल को ब्रेक करता है स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल तो आप सेल साइड की तरफ जाइए, तो यहाँ पे आप 17,390 के करीब आसानी से सेल साइड की तरफ पोजीशंस ले सकते थे। फ्यूचर या ऑप्शंस की बात करें तो 17,400 के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे आप आसानी से बाई कर सकते थे। अब उसके बाद देखिए जैसे इस लेवल को ब्रेक किया हमें और ज़्यादा निगेटिव मोमेंटम देखने को मिला और 50 पॉइंट तो आपको विद इन मिनटों में आ गया है। तो जो भी आप ट्रेड लेते इसलिए आपको प्रॉफिट मिल जाता, लेकिन हमारा अल्टीमेट टारगेट प्राइस क्या होता, इस लेवल के बाद हम यहाँ पे टारगेट प्राइस के लिए जाते हैं 17,300, यानी टारगेट यहाँ पे हमारा होता 90 पॉइंट का और ऑप्शंस में ट्रेड करते तो 50 पॉइंट करीब यहाँ पे प्रॉफिट मिल जाता, मिल जाएगा अगर ये टारगेट प्राइस को हिट करेगा तो। उसके बाद हमारा एसएल क्या होगा, यहाँ पे अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस जो आपको रखना पड़ेगा लगभग इस लेवल करीब रखना पड़ेगा। जो स्टॉप लॉस होगा आपका लगभग 17,450 के करीब होगा। तो यहाँ पे हमारा ट्रेड सेटअप क्या उसको एक बार और क्लियर तरीके से देख लेते हैं। यहाँ पे जो हमें सेल साइड की तरफ एंट्री लेना था वो लेना था 17,390 करीब, मैंने ऑलरेडी बता दिया था 17,400 ब्रेक होगा तो हम एक और सेल पोजीशंस लेंगे। यहाँ पे जो हमें एसएल रखना था वो था 17,450 के करीब, यानी जो मेरा एसएल हो रहा वो 60 पॉइंट करीब एसएल हो रहा। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो मैंने बोला था यहाँ पे टारगेट प्राइस जो आपको रखना पड़ेगा वो होगा 17,300 करीब, यानी टारगेट प्राइस यहाँ पे मेरा 90 पॉइंट का है और एसएल मेरा 60 पॉइंट का है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो काफ़ी हद तक मेरे फेवर में, तो यहाँ पे हम आसानी से ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम थोड़ा सा वेट करते हैं क्योंकि प्राइस आपका 17,350 करीब आ गया और मार्केट मेरे फेवर में कितना आ गया, लगभग आपका 30 से 40 पॉइंट आ गया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस वाला जो कॉन्सेप्ट है उसको भी इस्तेमाल करेंगे। तो हमने सेल किया था कितने लेवल पे, 17,390 के करीब। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है 17,450 करीब, उसको यहाँ से डिक्रीज करेंगे और 17,390 के लेवल पे ले आएंगे। मतलब अब किसी भी कंडीशन में मुझे यहाँ से नुकसान नहीं होना चाहिए। अगर मार्केट यहाँ से रिबाउंड ले लिया तो हम क्या देखेंगे, मेरा एसएल हिट होगा, लेकिन अगर मार्केट यहाँ से नीचे गया जिसके चांसेस हैं तो 17,300 का टारगेट प्राइस इजीली हिट होगा और 90 पॉइंट का प्रॉफिट जो यहाँ पे हम देख रहे हैं वो हमें आसानी से बनता हुआ दिख जाएगा। और ऑप्शंस में क्या ट्रेड लेना था, 17,400 के पुट ऑप्शंस को बाई करना था, वो भी आप यहाँ पे आसानी से बाई कर सकते हैं। जो लोग ऑप्शंस में ट्रेड लेते हैं इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब आइदर हमारा टारगेट प्राइस हिट हो जाएगा या फिर मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ गए। टाइम हो रहा अभी आपका 11:56 AM के करीब और हमारा टारगेट प्राइस क्या था, 17,300 था। तो यहाँ पे 17,300 छोड़िए, इसने 17,200 के लेवल को भी टच कर दिया, यानी यहाँ से भी 100 पॉइंट नीचे गया। अब इस मूव से हमें कोई मतलब नहीं है। हमें सबसे पहले लगभग 60 पॉइंट का प्रॉफिट मिला था और यहाँ पे मुझे 90 पॉइंट का प्रॉफिट मिला, यानी ओवरऑल 150 पॉइंट का प्रॉफिट हमें फ्यूचर्स मिल गया। ऑप्शंस में ट्रेड लेते हैं तो यहाँ पे लगभग आपका 80 टू 90 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से बन सकता था अगर आप इन the money में ट्रेड लेते तो। अब यहाँ पे एक और चीज़ मेरे मतलब का डेवलप हो रहा है। अब देखिए 17,200 आपका एक क्रूशियल क्या है, एक सपोर्ट लेवल है। कैसे सपोर्ट लेवल है, इसी करीब देखिए प्रीवियस टाइम भी लगभग आपका इससे 30-40 पॉइंट ऊपर है, वहीं पे सपोर्ट लेवल डेवलप हुआ है। और जैसे अगर हम 17,200 के नीचे आते हैं, कैंडल का पूरा का पूरा क्या है, टेल वाला पार्ट है, कोई भी बॉडी पार्ट नहीं है। और यहाँ पे क्या देखने को मिला है, यहाँ पे थोड़े बहुत जो सेलर्स हैं वो भी यहाँ पे कमजोर हुए हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा, यहाँ पे देखिए पावर का ट्रांसफर हो रहा है। इस पूरे रीजन में सेलर्स स्ट्रांग थे और जैसे एक सपोर्ट लेवल के पास आया है, यहाँ पे क्या हुआ, सेलर्स थोड़े से कमजोर हुए और ये कैंडल दिखा रहा है कि बायर्स ने पूरा का पूरा अपना स्ट्रेंथ यहाँ पे गेन किया है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे ही प्राइस इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलता है, ठीक है, तो यहाँ पे हम बाय पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। लगभग आपका होगा 17,260 के करीब। फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा 17,300 और इसके बाद सेकेंड टारगेट प्राइस होगा आपका 17,400 के करीब, क्योंकि नीचे के लेवल पे हमें यहाँ पे बाइंग देखने को मिल रहा और स्ट्रॉन्ग बाइंग आ रहा है। स्टॉप लॉस जो भी लोएस्ट पॉइंट बना ये हमारा एसएल हो जाएगा। तो एसएल जो करीब करीब आपका बनेगा 17,170 के करीब बनेगा, जो हम एंट्री ले रहे हैं लगभग आपका 17,260 करीब एंट्री ले रहे हैं। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस मेरा काफ़ी बिग हो रहा है, तो यहाँ पे थोड़े से हमें मॉडिफिकेशन करने होंगे, स्टॉप लॉस को कम करना होगा। तो चलिए क्लियर करते हैं। एंट्री तो हम इसी लेवल पे लेंगे 17,260 करीब। अब स्टॉप लॉस को मॉडिफाई कर सकते हैं। सपोर्ट लेवल कहाँ पे 17,200 करीब है, तो यहाँ पे हम 17,200 के करीब या फिर 17,195, इन दोनों में से कोई भी एसएल रख सकते हैं। थोड़ा सा नीचे ही रखिए 5 पॉइंट, ये मेरा एसएल हो गया। तो एसएल अब कितने पॉइंट का हुआ, जो एसएल अब मेरा हो गया 65 पॉइंट का। अब यहाँ पे हम टारगेट प्राइस के लिए क्या जा रहे हैं, 17,300 पहला 40 है और उसके बाद 400 that means to 140 है। तो अल्टीमेट मेरा टारगेट प्राइस है 17,400, क्योंकि अगर ये ऊपर गया तो 300 पे रुकेगा नहीं, आइदर यहाँ से नीचे आएगा या फिर मेरा स्टॉप लॉस हिट करेगा या फिर 17,400 पे जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम रिस्क ले रहे हैं। और ये ट्रेड किन के लिए, जो थोड़ा बहुत रिस्क लेना चाहते हैं वो ट्रेड ले सकते हैं, जो सेफ जाना चाहते हैं वो ट्रेड ना ले यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे हमें श्योरिटी नहीं मिल रहा है। सिर्फ कैंडल का जो छोटा सा स्ट्रेंथ वाला पार्ट है, बस इतने पोर्शन को देख के हम ट्रेड ले रहे हैं, बाकी का जो भी कुछ है मेरे अगेंस्ट में है। तो इसलिए ये ट्रेड सिर्फ और सिर्फ रिस्की ट्रेडर के लिए। तो आपको ये भी आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कहाँ पे रिस्क है कहाँ पे रिस्क नहीं है। और अगर आप यहाँ पे रिस्क लोगे तो रिवॉर्ड 140 पॉइंट का मिलेगा, नहीं तो 65 पॉइंट का आपको नुकसान भी करना पड़ेगा। तो ऑलरेडी यहाँ पे हम कितने पॉइंट के प्रॉफिट में, लगभग 160 पॉइंट के प्रॉफिट में, तो यहाँ पे 60 पॉइंट का रिस्क लिया जा सकता है। और रिस्क कब लेना, जब हम ऑलरेडी थोड़े बहुत प्रॉफिट में रहते हैं, तो यहाँ पे इस 60 पॉइंट को लूज भी कर दे फिर भी हम 100 पॉइंट के ऑलरेडी प्रॉफिट में रहेंगे ओवरऑल। तो यहाँ पे हम रिस्क ले सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में आप यहाँ पे रिस्क कैलकुलेशन करके जा सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा सारा कुछ क्लियर हो गया। अब आपको यहाँ पे आगे बताना है कि यहाँ पे मेरा टारगेट प्राइस हिट हुआ है या फिर हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। उसके बाद यहाँ पे एक और काम किया जा सकता है। अब एक्सपायरी डे के दिन एक और बहुत पॉपुलर है हीरो और जीरो कॉल। तो जो भी लोग हीरो और जीरो कॉल लेना चाहते हैं वो यहाँ पे 17,200 के लेवल पे ले सकते थे। ये परफेक्ट लेवल था। क्यों परफेक्ट लेवल था? क्योंकि प्राइस अगर यहाँ से रिवर्सल लिया तो कहाँ तक जाएगा, 17,400 करीब जाएगा। और अगर यहाँ से प्राइस नीचे गया तो ये आपका 17,000 करीब जाएगा। मतलब यहाँ पे प्राइस रुकने वाला नहीं है, यहाँ से 200 पॉइंट नीचे या फिर 200 पॉइंट ऊपर जाएगा, यानी यहाँ पे हमें वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगा। तो ऐसे सिचुएशन का ही हमें इंतजार रहता है एक्सपायरी डे के दिन। और जब हमें इस तरह का लेवल मिलता है तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, हीरो और जीरो कॉल का सेटअप तैयार करते हैं। यहाँ पे हमें करना क्या है, हम 17,250 या फिर 17,200, जो भी आपको सही लगता है, इस स्ट्राइक प्राइस का आप कॉल ऑप्शंस भी बाई कर लो और यहाँ पे आप पुट ऑप्शंस भी बाई कर लो। क्या होगा, अगर ये ऊपर गया तो पुट ऑप्शंस आपका जीरो होगा और इधर आपको लगभग 3 गुने के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा, यानी ओवरऑल आप यहाँ पे अच्छे खासे प्रॉफिट में रहोगे। अगर मार्केट नीचे गया तो क्या होगा, कॉल ऑप्शन जीरो होगा और इधर आपको 3 गुना प्रॉफिट मिलता हुआ आसानी से दिख जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आप हीरो और जीरो कॉल का सेटअप भी तैयार कर सकते हैं। इसलिए मैंने बोला था कि यहाँ पे वही लोग ट्रेड ले जो रिस्क लेना चाहते हैं, जैसे हीरो और जीरो कॉल में रिस्क रहता है वही लोग यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। तो अपने सिचुएशन के हिसाब से आप यहाँ पे अपना ट्रेड सेटअप भी तैयार कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया वहाँ पे आप रिस्क कैलकुलेट करके भी जा सकते हैं, यानी तो हीरो और जीरो कॉल का भी सेटअप तैयार करके ट्रेड ले सकते हो। तो कब कौन सा ट्रेड लेना, यही सिचुएशन को देखते हुए आपको आइडेंटिफाई करना और यही चीज़ मार्केट में आपको प्रॉफिट बना के देगा। अदरवाइज मार्केट से प्रॉफिट निकालना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसलिए मैं Live Market में ये सब कुछ एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि Live Market में डिसीजन मेकिंग थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। अगर आप यहाँ पे डिसीजन मेकिंग ले लिए, सही डिसीजन ले लिए, तो फिर आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। और आज तो मार्केट काफ़ी हद तक लेवल्स को रिस्पेक्ट कर रहा है, जो स्ट्रेटजी है उसको फॉलो कर रहा है। तो आज मार्केट में ज़्यादा कोई डिफिकल्टी वाली पार्ट नहीं है। थोड़ा सा मार्केट यहाँ पे आपके साथ ट्विक कर रहा है, आपको यहाँ पे परेशान करेगा, क्योंकि ऑलरेडी ये प्रॉफिट दे चुका है, अब उतनी आसानी से प्रॉफिट नहीं देगा, क्योंकि मार्केट को भी पता है कि प्रॉफिट किसको देना और किसको नहीं देना। सो that's all friends, इस वीडियो में इतना ही। बस आप मुझे आगे बताइए कि यहाँ पे क्या कुछ हुआ है, मार्केट हमारा 17,400 के लेवल पे गया है या फिर 17,000 के लेवल पे गया, वो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी हम इस तरह के आगे भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।